आज की वीडियो में बहुत अमेजिंग से फोल्डिंग मिरर के बारे में एक बहुत अफोर्डिबल सा एलेडी वैनिटी मिरर के बारे में जो के बहुत असानी से पाकिसान में भी अवेलिबल है इस तरह की पैकेजिंग में आता है उसके बाद एक्चली मिरर इस तरीकी का है और इसकी कॉलिटी बहुत जादा अमेजिंग है इतने कम प्राइजिस में इतनी अच्छी कॉलिटी सिरिसली मैं एक्सपेक्ट नहीं किया था मैं अभी आपको दिखाती हूँ इसकी कॉलिटी और यह किस तरह वर्ट करता है इस मिरर की सबसे बेस्ट चीज यह है कि इसमें दो फंक्शन थे हैं पैटरी और वायर सिस्टम भी दिया हुआ है अगर आपके पास पैटरी पॉर सम रीजन ना हो तो आप वायर के जरी भी आ आप इसे यूज कर सकते हैं इसकी सबसे बेस्ट चीज यह है कि यह डबल साइडर मिरर एक फॉर्स साइड पे जो मिरर एक नॉमन मिरर है और सेकंड साइड पी इसके मिरर ही लगावाए जो के बहुत ही जादा स्कैरी लुक देता है लेकिन आपकी आइज और जिस तरह कर सकते हैं यह उसके लिए मिरर है और इसकी सबसे बेस्ट चीज यह है कि यह एलेडी मिरर है ठीक है इसके यहां साइड पे लाइट लगी है जो के बहुत अमेजिंग सी लाइट से मैं आपको अन करके दिखाऊंगी थोड़ी तेर बात इसकी हम कॉलिटी की बात करें तो मै बहुत जादा मीजिंग है और जस फूर ट्वांड रूपीस काफी सारी लोग हैं जो के मेरे फॉलोवर्स है मुझसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपने वीडियो में प्राइजिस मैंशन नहीं करती ही बताती नहीं है तो गर्स सुन लेजी आप लोग के लिए इसक अपने सासाथ LED भी इसमें मुझूद हैं फ्रंट एंड बैक मिरर है इसका और 13 इंच का है और बहुत ही अमेजिंग से इसका लाइट है मैं जरा अन करके दिखा दूए इसकी लाइट किस तरीके से वर्ट करती है जरा चेक किजीए इसकी लाइट को इस तरीके से यह बहुत जबदस्ता मिरर है सीरिस्नी मेरा तासल आ गया है जो लटकियां बहुत जबदस्ता मिरर की मिरर्स की बहुत जब श्यक्राइट हो तो गैस्तर बाइजिंग से जरा ऑपने इसमेजिए जब जब ज्यादा है आपने साहत ले जा सकते हैं क्योंकि इस तरह दूए और बहुत तब दसा ओसम कॉड़िटी का ये फॉल्डिंग मिरर है तो अगर आप लोग पाय करना चाहते हैं तो मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक पैंशन कर दूंगी दिस्क्रिप्शन में इनका फेस्बुक का लिंक भी है और इस्टाग्राम पे भी आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं वहाँ पर आप इनसे इपाय कर सकते हैं तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही मैं सिर्फ यही बताना चाह रही थी कि बहुत ही मॉस्ट अफॉर्डिबल सा अब पाकिसान में इन वेल्यू एए और फ्यू आप इन वेल्यू आप इस।